अंतर्विकल्प शून्यस्य बहिः स्वच्छंदचारिणः भ्रांतस्यैव दशास्तास तास्तादृशा एव जानते। नमस्कार मित्रों। मित्रों, ये जो श्लोक है, ये अष्टावक्र गीता के चौदहवें अध्याय का चौथा श्लोक है, जिसे हम आज गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है, अंतर्विकल्प शून्यस्य, अर्थात भीतर में विकल्पों से शून्य, बहि स्वच्छंदचारिणः, अर्थात बाहर स्वच्छंद आचरण करने वाला, भ्रांतस्यैव दशास्तास, अर्थात उसकी भ्रांत के जैसी दशा को तास्तादृशा एव जानते, अर्थात उसके जैसी दशा वाला ही जानता है। तो यहाँ पर यहाँ पर जनक महाराज कहते हैं कि भीतर में विकल्पों से शून्य और बाहर स्वच्छंद आचरण करने वाला जो व्यक्ति है, उसकी जो दशा है वह भ्रांत जैसी प्रतीत होती है और इस दशा को केवल उसके जैसी अवस्था वाला व्यक्ति ही जान सकता है। अर्थात जिस व्यक्ति को ज्ञान नहीं है वह ज्ञानी के आचरण को समझने में समझने में जो है उसका सामर्थ्य ही नहीं है। तो जैसे हमारे जो ग्रंथ हैं उनमें हम देखते हैं कई बार कि जो भगवान के आचरण को उसमें बताया गया है, कई बार ऐसा होता है कि वह जो भगवान का आचरण होता है वह हमको समझ में नहीं आता। आप देखिए कि लोग किस प्रकार से जो है कई बार धार्मिक ग्रंथों की अवहेलना करते हैं या कई बार उनकी निंदा करते हैं और कहते हैं कि भगवान तो ऐसे आचरण कर रहे हैं, भगवान वैसे आचरण कर रहे हैं, उन्होंने ऐसे क्यों किया, उन्होंने वैसे क्यों किया। तो इस प्रकार के जो प्रश्न उठाते हैं लोग, वो वास्तव में जो <clears throat> जो भगवान का आचरण है उसको ठीक प्रकार से समझ नहीं पा रहे हैं और इस कारण से जो है वह इस प्रकार के प्रश्न उठा रहे होते हैं। तो भगवान कोई कार्य क्यों कर रहे हैं, इस प्रकार का प्रश्न करना जो है वह अपने आप में ही वास्तव में ये दिखाता है कि आपको अभी ज्ञान नहीं है। तो इसीलिए आपने देखा होगा कि जो ज्ञानी व्यक्ति होता है उसको आ, उसको कोई प्रश्न नहीं उठते, उसके मन में कोई प्रश्न उठता नहीं, सारे प्रश्न जो हैं वह बैठ जाते हैं नीचे। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो व्यक्ति समझ जाता है कि प्रश्न करने का यहाँ पर कोई औचित्य नहीं है, क्योंकि मुझ में इतना ज्ञान ही नहीं है कि मैं ये समझ सकूं कि भगवान ऐसा क्यों करते हैं, भगवान वैसा क्यों करते हैं। तो जो ज्ञानी व्यक्ति हो गया, जिसका ईश्वर के साथ में योग हो गया, जो ईश्वर से जुड़ चुका है, उसकी भी अवस्था फिर वैसी ही हो जाती है, क्योंकि जो वो कर रहा होता है वो वो क्यों कर रहा है ये समझने की हमारे भीतर जो है क्षमता ही नहीं है। हम समझ नहीं सकते कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं। केवल वो व्यक्ति जो कि उस स्तर तक पहुंच गया, केवल वह ही समझ पाता है या वह ही समझ सकता है कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, और कोई नहीं समझ सकता इसको।
तो वो वाली बातें जो कि यहाँ पर बताई जा रही है कि जो जो व्यक्ति ज्ञान प्राप्त कर ले, जिसमें जो है ईश्वर से जुड़त्व हो गया है, जिसका, जिसने अपने स्वरूप को जान लिया है, वह भीतर में विकल्पों से शून्य हो जाता है और वह स्वच्छंद हो जाता है। अब देखिए, जब हम इस जीवन को जीते हैं तो हम कई बार इस प्रकार के कार्य करते हैं जो कि हम आ, आप कह सकते हैं कि लोक लाज की दृष्टि से करते हैं कि हमें जो है जगत का भय होता है, हमें समाज का भय होता है कि यदि मैं ऐसा करूँगा तो समाज क्या बोलेगा, यदि मैं वैसा करूँगा तो समाज क्या बोलेगा। परंतु जिसको ज्ञान हो गया उसके भीतर से ये भय निकल जाता है कि मैं ऐसा करूँगा तो जगत क्या बोलेगा, मैं वैसा करूँगा तो जगत क्या बोलेगा। वह स्वच्छंद हो जाता है। उस वो ऐसा नहीं होता है कि वो समाज जो है अपनी अपने जो मान्यता है उसको उन, उस पर लागू कर सके, क्योंकि वह स्वच्छंद हो गया, उसने संसार को महत्व देना ही छोड़ दिया है। तो क्योंकि उसने संसार को महत्व देना छोड़ दिया, इसलिए उस पर से ये जो समाज का जो भार होता है कि आपको ऐसे आचरण करना चाहिए, आपको वैसे आचरण करना चाहिए, वो उस पर से उठ जाता है। और वो फिर जो है लोकलाज की चिंता किए बिना जो है अपना कार्य करता है, वो जो करना है उसको करता है। और जैसे कि हमने अभी भी समझा कि भगवान क्या करते हैं, क्या कराना चाहते हैं, ये समझने की हमारे भीतर क्षमता नहीं है। तो कोई व्यक्ति यदि ये प्रश्न करता है कि भगवान ऐसा क्यों करते हैं, भगवान वैसा क्यों करते हैं, इससे स्पष्ट हो जाता है कि व्यक्ति को ज्ञान ही नहीं हुआ है वास्तव में, इसलिए वो इस प्रकार के प्रश्न कर रहा है कि भगवान ऐसा क्यों करते हैं, भगवान वैसा क्यों करते हैं, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए। जब आपकी ज्ञान में स्थिति हो जाती है तो फिर आपके भीतर इस प्रकार की बात नहीं रहती कि ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, या ऐसा क्यों होता है, वैसा क्यों होता है। वो स्थिति रहती ही नहीं है वास्तव में। वो जो विकल्पों से शून्य, या आप कह सकते हैं कि जो भी ये मान्यताएँ हैं या जो भी धारणाएं हमने बना ली हैं, उन सबसे मुक्त होकर के व्यक्ति कार्य करता है, तो उसको ना तो जगत का भय रहता है, ना ही उसको जो है ऐसा लगता है कि ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए। जो कार्य उसके लिए आ जाता है वो उसको कर लेता है, या जो उसके भीतर से उसकी अंतरात्मा कहती है कि मुझे करना चाहिए, वो उसको कर लेता है। हम क्या करते हैं, हम अपने जीवन में जो है समाज के डर से जो है कई बार हमारी अंतरात्मा जो हमें करने को कहती है वो हम नहीं करते हैं, और क्योंकि हम उसको नहीं करते हैं इसी कारण से हमारा कल्याण नहीं हो पाता है। जबकि जो ज्ञानी व्यक्ति है वो इस बात को जान लेता है कि मेरी अंतरात्मा जो कहती है उसको करने से ही मेरा कल्याण होगा, भले ही समाज कुछ भी कहता रहे। तो वो जब इस प्रकार के कार्य करता है तो इसलिए वो भ्रांत से लगते हैं हमको। कोई कई बार वो ऐसे कार्य करेगा जो कि हमें लगेगा कि क्या कर रहा है ये, ये तो ये तो पागल हो गया, इस प्रकार से सोचते हैं हम। परंतु वास्तव में वो जो कर रहा है वो वास्तव में उचित है। वो परवाह ही नहीं करता कि आप उसके बारे में क्या सोचते हैं, आप उसके बारे में क्या धारणा बनाते हैं, इस बात की वो परवाह ही नहीं करता। ना ही वो इस बात की परवाह करता कि मेरे को ये करने से क्या भौतिक सुख प्राप्त होगा।
तो वो जब इस प्रकार की वो कुछ सोचता ही नहीं, वो केवल अपने अपने कल्याण के लिए कार्य करता है, तो उसकी जो अवस्था होती है वो भ्रांत जैसी प्रतीत होती है। और केवल वो व्यक्ति जिसमें कि ज्ञान है, जो कि अभी उस स्तर का ज्ञान रखता है, वह ही जो है वो जान सकता है, वही बता सकता है कि ये ऐसा क्यों कर रहा है। तो ग्रंथों में भी यह ही स्थिति होती है कि भगवान जब कुछ कार्य करते हैं तो हमको बार बार हमको ये लगता है कि अरे ये ऐसे क्यों कर रहे हैं या वैसे क्यों कर रहे हैं, परंतु ऐसा करने से ही जो है हमें समस्या उत्पन्न होती है। यदि हम उसको स्वीकार कर लें और बोलें कि जो भगवान जो कर रहे हैं वो अच्छा ही कर रहे हैं, तो हमें ज्ञान प्राप्त होता है जिससे हम समझ पाते हैं आगे चल के कि भगवान ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो यहाँ पर भी परस्पर विरोध हो जाता है कि प्रश्न न करने पर ही वास्तव में जो है, प्रश्न न करने करने, इस प्रकार से प्रश्न न करने करने पर ही जो है हमको उत्तर मिलते हैं। तो तो वो वाली बात है यहाँ पे कि वो उस स्तर पर जो है आप की स्थिति यदि नहीं है तो आपके समझ में नहीं आएगा कि ऐसा क्यों हो रहा है, ऐसा क्यों किया जा रहा है। केवल जो जानता है वह ही कर पाएगा। आप निचले स्तर पर भी देख लीजिए ना, जैसे फिजिक्स हो गया या इंजीनियरिंग हो गया, जिसमें जो है लोग कुछ कुछ बनाते हैं, तो यदि हमको उस उस विषय का उतना ज्ञान नहीं है तो कई बार हमारे समझ में नहीं आता है कि ऐसा क्यों किया जा रहा है, वैसा क्यों किया जा रहा है। परंतु जब हमको ज्ञान हो जाता है तब हमें समझ में आता है। तो वही वाली बात है जो कि यहाँ पर जनक महाराज कह रहे हैं। तो आशा करता हूँ कि मैंने इस श्लोक को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।